Hello dear students, welcome back to our YouTube channel district Gyan. तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का जो रिज़ल्ट है वो कब आएगा, तो उसके बारे में क्या अपडेट है, क्या जो मार्किंग है वो ख़त्म हो चुकी है या नहीं हुई है, तो बहुत सारी जो बातें हैं आज की इस वीडियो में हम आपको रिज़ल्ट के बारे में बताने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे और भी अपडेट्स आएंगी वो आप तक पहुँचती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बता दूं कि सभी स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है कि जो भी प्रैक्टिकल के नंबर और जो थ्योरी के नंबर हैं वो सभी अपलोड हो चुके हैं। तो जल्द ही आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। प्रैक्टिकल की जो एग्ज़ाम है उनकी जो मार्क्स अपलोड करने की जो लास्ट डेट थी वो 10 मई थी। तो 10 मई को सभी प्रैक्टिकल के जो नंबर है वो अपलोड हो चुकी हैं। और अगर हम बात करें जो थ्योरी की मार्किंग है 10वीं कक्षा और 12वीं कक्षा की, वो भी ख़त्म हो चुकी है। तो सभी जो नंबर हैं थ्योरी के और प्रैक्टिकल के वो बोर्ड को जा चुके हैं। तो अब बोर्ड की तरफ से थ्योरी के नंबर, प्रैक्टिकल के नंबर, इन दोनों को कंबाइन किया जाएगा। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि 10 दिन के बाद आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया जा सकता है, क्योंकि थ्योरी और प्रैक्टिकल के नंबर को ऐड किया जाएगा, सीसी के नंबर को ऐड किया जाएगा और सारा जो रिजल्ट है वो तैयार करने के बाद एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, जिसमें जो टॉप के स्टूडेंट्स हैं उनकी जो लिस्ट है वो अलग से तैयार की जाएगी। तो जैसा कि आपने पिछले रिजल्ट में भी देखा होगा कि सबसे पहले जो मेरिट में आते हैं स्टूडेंट उनका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर किया जाता है और उसके बाद जो बाकी स्टूडेंट है वो अपना जो रिज़ल्ट है वो रोल नंबर के साथ देख सकते हैं। तो जैसे ही ऑफिशियल डेट हमें पता चलेगी तो हम आपको ज़रूर अपडेट कराएंगे। तो फ़िलहाल जैसे हमने पहले भी आपको बताया है कि जो मई के लास्ट वीक तक जो टेंथ क्लास का रिज़ल्ट है वो आ सकता है और उसके बाद जो ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट है वो साथ ही आ जाएगा। दो चार दिन बाद ही जो ट्वेल्थ का रिज़ल्ट है वो आ सकता है, या फिर जो टेंथ और ट्वेल्थ का दोनों का रिज़ल्ट जो है वो इकट्ठे आ सकता है। तो आपने आज भी देखा होगा कि जो सीबीएसई का जो रिज़ल्ट है वो इकट्ठे ही आ चुका है, टेंथ क्लास का भी और ट्वेल्थ क्लास का भी, दोनों एक ही दिन रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर हो चुके हैं। तो हो सकता है पंजाब बोर्ड की तरफ से भी दोनों जो रिज़ल्ट है एक ही दिन में डिक्लेयर किए जा सकते हैं। तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दस दिन लगेंगे तो बारह से लेकर आप अंदाज़ा लगा लीजिए दस बाईस, तो बाईस से लेकर पच्चीस मई तक आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हो सकता है। तो बाईस और पच्चीस मई जो मई मंथ है उसका जो लास्ट वीक है, तो इसलिए लास्ट वीक तक आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हो जाएगा। तो सभी का स्टूडेंट जो है वो काफ़ी एक्साइटेड हैं कि कब इनका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर होगा। तो रिज़ल्ट के बारे में बता दूं कि थ्योरी, प्रैक्टिकल और सीसी तीनों के नंबर ऐड होंगे, फिर आपका जो रिज़ल्ट है वो बनेगा। हंड्रेड में से आपके नंबर आएंगे, थर्टी थ्री नंबर वाला जो स्टूडेंट है वो पास होगा। तो अगर आपके प्रैक्टिकल में नंबर अच्छे आए हैं तो आपके जो मेरिट है या फिर आपका जो टोटल नंबर है वो अच्छे से बन जाएगा, क्योंकि प्रैक्टिकल के नंबर ही आपको जो मेरिट में लाते हैं या फिर आपके जो नंबर है उसको बढ़ा देते हैं। इसके अलावा जो सीसी के नंबर हैं वो भी स्कूल की तरफ से आपको दे दिए गए होंगे, तो वो भी आपको मेरिट में आने में या फिर सिक्सटी प्लस नंबर लेने में काफ़ी जो हेल्पफुल होते हैं। तो कुछ स्टूडेंट जो हैं, अगर किसी स्टूडेंट के पासिंग मार्क्स वन, टू या थ्री रह गए होंगे तो उनको जो ग्रेस मार्क्स है वो मिल जाती है और वो थ्योरी के पेपर में पास हो जाते हैं। तो इसलिए सभी बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए, सभी स्टूडेंट जो है वो पास होंगे, कोई भी स्टूडेंट्स फेल नहीं होगा। तो और भी जो अपडेट हमें पता चलेगी तो हम आपको अपने चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अभी तक अगर नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर देना। टेलीग्राम चैनल में नहीं है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी जो अपडेट्स है वो आती रहती हैं। तो आज की इस वीडियो में यही है अपडेट, मिलेंगे हमारी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।